हेलो, आज हम इस वीडियो में एक्सेल में चार्ट को कैसे बनाया जाता है के बारे में सीखेंगे। तो ये हमारे पास यहाँ पे डेटा दिया गया है। अगर हम इस डेटा का एक्सेल में चार्ट बनाना चाहते हैं तो हम ये काम कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज़ के ज़रिए भी कर सकते हैं। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जितना भी डेटा है, ये डेटा की हेडिंग है, तो हेडिंग के कहीं भी हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे सपोज करो यहाँ पे नेम है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, हम कीबोर्ड से Alt plus F one की प्रेस करेंगे। ये देखो Alt plus F one की प्रेस करती है हमारे पास इस डेटा का चार्ट बन के यहाँ पे आ जाएगा। तो ये देखो ये चार्ट इस डेटा का बन के आ गया है। इसको यहाँ पे हम थोड़ा छोटा करेंगे यहाँ से ये, तो ये जो है ये जितना डेटा था इस डेटा का चार्ट यहाँ पे बन के आ गया। तो कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज़ के ज़रिए भी हम यहाँ पे चार्ट बना सकते हैं। अगर यही चार्ट हम कीबोर्ड के ज़रिए दूसरी शीट में बनाना चाहते हैं तो ये भी काम हम यहाँ पे कर सकते हैं। तो इसको करने के लिए पहले इस चार्ट को हम यहाँ पे डिलीट करेंगे। यहाँ पे बॉर्डर पे यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस की तो ये यहाँ से डिलीट हो जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जितना डेटा यहाँ पे दिया गया है इसके हेडिंग में कहीं भी यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे इंग्लिश यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद अगर हम दूसरी शीट में चार्ट बनाना चाहते हैं तो हम कीबोर्ड की फंक्शन की F11 की प्रेस करेंगे। ये देखो F11 की प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे अलग शीट यहाँ पे बन के आ गई। तो इस तरह से अगर हम दूसरी शीट में चार्ट बनाना चाहते हैं तो हम कीबोर्ड की फंक्शन की F11 press करके ये चार्ट बना सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ से इसको चार्ट को डिलीट कर देंगे। यहाँ पे चार्ट पे क्लिक किया, चार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिलीट पे क्लिक किया, डिलीट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिलीट पे क्लिक किया तो ये चार्ट यहाँ से डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद यहाँ पे चार्ट ग्रुप में जाएंगे। चार्ट ग्रुप में जाने के बाद अब क्या करेंगे, हम इस डेटा का चार्ट बनाना चाहते हैं तो हम ये चार्ट Recommended chart के ज़रिए भी बना सकते हैं। इसमें बने बनाए चार्ट यहाँ पे आते हैं, जैसे ये यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे इस डेटा के बने बनाए चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएंगे। तो जिसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे वही चार्ट बन के आ जाएगा। ये देखो बहुत से स्टाइल है, इनका आगे प्रीव्यू शो हो रहा है। सेकंड पे क्लिक किया इस स्टाइल में आएगा, थर्ड पे क्लिक किया ये स्टाइल आएगा, अगले पे क्लिक किया ये स्टाइल आ जाएगा। और भी यहाँ पे स्टाइल है जिसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे वही चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। सपोज करो हमने ये इसके ऊपर क्लिक किया तो ये चार्ट बन के आ गया। यहाँ पे ओके पे क्लिक किया तो ये देखो, तो Recommended chart के ज़रिए हम ये चार्ट बना सकते हैं। इसमें बने बनाए चार्ट होते हैं, उसके ऊपर क्लिक करेंगे वही चार्ट बन के आ जाएगा। इस चार्ट को यहाँ पे डिलीट करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद डिलीट पे क्लिक करेंगे, ये चार्ट यहाँ से डिलीट हो गया। फिर हम यहाँ पे ये जो डेटा दिया गया है इसको सेलेक्ट करेंगे, सारे डेटा को ये सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद फिर इंसर्ट टैब पे गए। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद चार्ट ग्रुप में जाएंगे। चार्ट ग्रुप में जाने के बाद यहाँ पे बहुत से चार्ट टाइप आ जाएंगे। कौन सा यहाँ पे हमें चाहिए उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, वही चार्ट टाइप बन के आ जाएगा। ये फर्स्ट वाला, ये देखो यहाँ पे इंसर्ट कॉलम और बार चार्ट भी इसको बोला जाता है। यहाँ पे ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगला चाहिए जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे, इंसर्ट लाइन और एरिया चार्ट ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद अगला चाहिए इंसर्ट पाई चार्ट चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। और भी यहाँ पे बहुत से टाइप दिए गए हैं चार्ट के, किसी के ऊपर जो भी हमें चाहिए जिसके ऊपर क्लिक करेंगे वही चार्ट बन के आ जाएगा। सपोज करो हमें ये फर्स्ट वाला चाहिए, यहाँ पे इंसर्ट कॉलम यहाँ पे क्लिक करेंगे हम। यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे टू डी कॉलम अगर इस स्टाइल में चाहिए, ये देखो टू डी कॉलम में ये चार्ट बन के आ रहा है। अगला पे क्लिक करेंगे अगला स्टाइल आ जाएगा, इससे अगले पे क्लिक करेंगे अगला स्टाइल आ जाएगा। अगर ये टू डी कॉलम स्टाइल नहीं चाहिए, थ्री डी कॉलम स्टाइल चाहिए तो यहाँ पे आ जाएंगे। ये थ्री डी कॉलम यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो थ्री डी कॉलम स्टाइल बन के आ जाएगा। इससे अगले पे क्लिक किया ऐसा आएगा, अगले पे क्लिक किया ऐसा आएगा, अगले पे ऐसा आएगा। या ये नहीं चाहिए टू डी बार चाहिए तो ये देखो टू डी बार में आ जाएगा, ये स्टाइल, ये स्टाइल, ये। इसके बाद थ्री डी बार इसमें ऐसा आएगा, ये देखो ऐसा आएगा। तो जो भी यहाँ पे चाहिए उस पर हम क्लिक करेंगे वही यहाँ पे बन के आ जाएगा। सपोज करो हमें ये फर्स्ट वाला ये चाहिए तो यहाँ पे हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद को हम यहाँ से छोटा करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद यहाँ से इसको बढ़ाएंगे, ये बढ़ा दिया, इस डेटा का चार्ट यहाँ पे बन के आ गया।
आने के बाद अब ये यहाँ पे दिया गया है इंग्लिश सब्जेक्ट इस कलर में शो हो रहा है, केमिस्ट्री सब्जेक्ट इसमें शो हो रहा है, फिजिक्स सब्जेक्ट इसमें शो हो रहा है। और ये जो है ये नेम है मोहित, शशि, आलोक, चमन, अनमोल, ये सारे यहाँ पे नेम दिए गए हैं। तो ये देखो ये मोहित नेम है, इसने इंग्लिश में 88 नंबर लिए हुए हैं, केमिस्ट्री में 85 लिए हुए हैं, फिजिक्स में 65 लिए हुए हैं। तो यहाँ पे इसका Graph ये बन के आ गया है। ये देखो ये कलर शो कर रहा है कि ये किसके नंबर है, इंग्लिश के 88, तो ये शो कर रहा है। अगला कलर शो कर रहा है ये केमिस्ट्री में 85 है, ये 85 तक Graph गया है ये, ये देखो। इसके बाद फिजिक्स में मोहित के 65 है, तो ये Graph 65 तक यहाँ पे गया हुआ है। इसके बाद सेकंड है शशि, इसके 98 है, तो ये देखो इंग्लिश में 98 है तो 98 तक यहाँ पे गया हुआ है। आगे केमिस्ट्री में 49 है, तो ये देखो ये जो केमिस्ट्री है इसमें ये कलर है, ये 49 तक गया है। इसके बाद अगला फिजिक्स है, इसमें ये आगे तक गया हुआ है, ये 65, ये देखो 65 तक ये बना हुआ है। तो इस प्रकार ये सभी का ये Graph बन के यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे ये जो डेटा दिया गया है, इस डेटा में ये जो वैल्यूज़ है, अगर हम इन वैल्यूज़ को चेंज करेंगे तो ये Graph भी चेंज हो जाएगा। सपोज करो ये मोहित नेम है, इसने इंग्लिश में 88 नंबर लिए हुए हैं। अगर यहाँ पे हम 55 करेंगे तो ये Graph जो है ये चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे हम 88 की जगह 55 करेंगे, ये देखो 55 लिखा और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो Graph ये चेंज हो जाएगा। ये देखो ये Graph चेंज हो गया। यहाँ पे इंग्लिश में ये 55 मार्क्स यहाँ पे आ गए, ये देखो Graph बन के आ गया। तो कोई भी वैल्यू अगर हम चेंज करेंगे तो ये Graph चेंज हो जाएगा। जैसे केमिस्ट्री में मोहित के यहाँ पे करते हैं 95, तो ये Graph और चेंज हो जाएगा। ये देखो 95 किया तो ये Graph यहाँ पे बार क्लिक किया तो ये देखो ये Graph चेंज हो गया। तो इस तरह से अगर हम यहाँ पे कोई वैल्यू चेंज करेंगे तो ये Graph ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। इसके बाद फिर हम यहाँ पे Graph पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। Graph पे क्लिक करने के बाद क्या होता है, यहाँ पे चार्ट टूल आ जाता है, जिसमें कि यहाँ पे दिया गया है डिज़ाइन। ये डिज़ाइन टैब बन के आ जाता है। यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ऐड चार्ट एलिमेंट, इसके मोर बटन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसमें बहुत से ऑप्शन आ जाएंगे। जैसे यहाँ पे दिया गया फर्स्ट, तो यहाँ पे फर्स्ट दिया गया है एक्सिस, यहाँ पे प्राइमरी हॉरिजॉन्टल, ये देखो प्राइमरी हॉरिजॉन्टल यहाँ पे हो गया। अगर प्राइमरी वर्टिकल करेंगे तो इसमें आ जाएगा, ये देखो प्राइमरी वर्टिकल तो इसमें आ जाएगा। इसके बाद है एक्सिस टाइटल, तो इसमें अगर हम प्राइमरी हॉरिजॉन्टल में कुछ लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे।
तो प्राइमरी हॉरिजॉन्टल लिखने के लिए आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे लिखने के लिए आ गया। यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं। अगर यहाँ पे वर्टिकल करना चाहते हैं तो ये फिर यहाँ पे एक्सेस टाइटल पे जाएंगे और प्राइमरी वर्टिकल पे क्लिक करेंगे। ये देखो प्राइमरी वर्टिकल यहाँ पे लिखने के लिए कुछ आ जाएगा। यहाँ पे कुछ भी हम लिख सकते हैं। इसके बाद इसको यहाँ पे अंडू किया। अंडू करने के बाद फिर यहाँ पे ऐड चार्ट एलिमेंट पे जाएंगे। अगला है चार्ट टाइटल। ये देखो यहाँ पे चार्ट टाइटल दिया गया है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये हमें चार्ट टाइटल नहीं चाहिए तो हम यहाँ पे जाएंगे चार्ट टाइटल और यहाँ पे नन पे क्लिक करेंगे तो ये यहाँ से हट जाएगा। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, ये यहाँ से हट गया। अगर चार्ट चाहिए तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये चार्ट आ गया। सेंटर्ड ओवरले चाहिए तो ये सेंटर्ड ओवरले होके आ जाएगा। तो इस प्रकार हम यहाँ पे चार्ट टाइटल चाहिए या नहीं चाहिए तो हम यहाँ पे सेट कर सकते हैं इसको। इसके बाद है डेटा लेबल्स। डेटा लेबल्स में सपोज करो ये जो डेटा है ये हमें सेंटर में चाहिए, ये जो चार्ट बना हुआ है ये सेंटर में चाहिए, यहाँ पे ये जो डेटा है सेंटर में चाहिए, तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे सेंटर पे क्लिक करेंगे। ये सेंटर पे क्लिक किया तो ये देखो मोहित के यहाँ पे 55 इंग्लिश में नंबर है तो ये सेंटर में आए। इसके बाद मोहित के केमिस्ट्री में 95 नंबर है तो ये भी सेंटर में आए। इसके बाद मोहित के फिजिक्स में 65 नंबर है तो ये भी सेंटर में आ जाएंगे। तो ये जो डेटा लेबल है ये सेंटर में आ जाएगा। इसके बाद फिर हम यहाँ पे ऐड चार्ट एलिमेंट यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद डेटा लेबल। अगर यही हमें इनसाइड एंड पे चाहिए तो ये देखो प्रीव्यू यहाँ पे शो हो रहा है, ये इनसाइड एंड पे चला गया, डेटा जितना भी है ये इनसाइड एंड पे आ गया। इसके बाद इनसाइड बेस पे चाहिए तो ये देखो बेस में आ गया ये। इसके बाद आउटसाइड चाहिए, अगर बाहर चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो डेटा बाहर लिखा हुआ आ गया। अगर इसको डेटा कॉलआउट्स में चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये डेटा कॉलआउट्स में आ जाएगा। अगर यहाँ पे हमें कोई नहीं चाहिए तो हम यहाँ पे नन पे क्लिक करेंगे, ये देखो यहाँ से डेटा हट जाएगा। इसके बाद आगे है डेटा चार्ट एलिमेंट में डेटा टेबल। अगर हम चाहते हैं कि इस डेटा का टेबल बन के आए तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे विद लीजेंड कीज़, तो ये देखो लीजेंड कीज़ यहाँ पे आ जाएंगी। यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे टेबल बन के आ जाएगा। तो यहाँ पे ये देखो लीजेंड कीज़ यहाँ पे आ जाएंगी। ये देखो ये जो कलर में ये शो होता है इसको बोला जाता है लीजेंड कीज़।
अगर ये हमें हटानी है, ये नहीं चाहिए, लीजेंड कीज़ नहीं आनी चाहिए, तो हम यहाँ पे फिर यहाँ पे जाएंगे ऐड चार्ट एलिमेंट पे और डेटा टेबल पे जाएंगे और नो लीजेंड्स कीज़ यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ से ये हट जाएगा। इसके बाद अगर ये टेबल नहीं चाहिए तो फिर हम यहाँ पे जाएंगे ऐड चार्ट एलिमेंट पे और डेटा टेबल पे जाएंगे और नन पे क्लिक करेंगे तो ये टेबल यहाँ से हट जाएगा। इसके बाद फिर हम यहाँ पे ऐड चार्ट एलिमेंट पे जाएंगे और इसके बाद एरर बार चाहिए तो ये देखो एरर बार यहाँ पे शो करेगा। किस में चाहिए, यहाँ पे फर्स्ट पे जाइए, ये देखो एरर बार स्टैंडर्ड एरर ये आ रही है। परसेंटेज में चाहिए तो ये ऐसी आएगी, स्टैंडर्ड डिविएशन में चाहिए तो ऐसी आएगी। अगर ये हटानी है तो नन पे क्लिक करेंगे, ये यहाँ से हट जाएगी। ऐड चार्ट एलिमेंट फिर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अगला है ग्रिड लाइन। अगर हमें ग्रिड लाइन चाहिए, प्राइमरी मेजर हॉरिजॉन्टल ये चाहिए तो इसमें आएगी। अगर ये प्राइमरी मेजर वर्टिकल तो ये देखो मेजर वर्टिकल में आ रही है। इसके बाद मेजर हॉरिजॉन्टल तो ये हॉरिजॉन्टल में आ रही है। इसके बाद प्राइमरी माइनर वर्टिकल तो ये प्राइमरी माइनर वर्टिकल में, तो ये भी हम यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद फिर हम यहाँ पे इसके बाद लीजेंड पे जाएंगे। लीजेंड ये क्या होता है, जैसे लीजेंड यहाँ पे दिया गया है, ये जो इंग्लिश सब्जेक्ट है इस कलर में है, केमिस्ट्री इस कलर में है, फिजिक्स इस कलर में है। ये जो लीजेंड है इसको हम राइट साइड करना चाहते हैं या टॉप में रखना चाहते हैं या लेफ्ट साइड रखना चाहते हैं या बॉटम में रखना चाहते हैं, यहाँ पे ये सारे स्टाइल दिए गए हैं। सपोज करो हमें ये राइट साइड चाहिए तो ये देखो लीजेंड ये जो है ये राइट साइड में हो जाएगा। टॉप में चाहिए तो ये टॉप में चला जाएगा, ये देखो टॉप में, ये टॉप में आ गया ये। इसके बाद लेफ्ट साइड चाहिए तो ये लेफ्ट साइड आ जाएगा। इसके बाद बॉटम चाहिए तो ये बॉटम में आ जाएगा, ये देखो। तो ये लीजेंड्स को हम कहीं भी इसको रख सकते हैं, चाहे राइट चाहे टॉप चाहे लेफ्ट चाहे बॉटम, कहीं भी इसको रख सकते हैं। इसके बाद फिर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अगर इस चार्ट का लेआउट हम चेंज करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्विक लेआउट पे जाएंगे। क्विक लेआउट पे जाने के बाद ये देखो यहाँ से लेआउट हम चेंज कर सकते हैं। ये ऐसा चाहिए या ऐसा चाहिए, ये देखो जो भी हमें यहाँ से अच्छा लगेगा उस लेआउट पे हम क्लिक करेंगे, वही लेआउट यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पे कौन सा लेआउट चाहिए उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, वो लेआउट यहाँ पे बन के आ जाएगा। तो यहाँ से हम लेआउट भी चेंज कर सकते हैं।
इसके बाद आ गया चेंज कलर। ये जो यहाँ पे चार्ट बना हुआ है इसका कलर चेंज करना है तो यहाँ से कलर भी हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे, ये देखो इसमें चाहिए या इसमें चाहिए, ये कलर यहाँ पे चेंज हो रहा है। इसमें चाहिए तो इस इसमें चेंज हो रहा है, इसमें चाहिए तो इसमें चेंज हो जाएगा। सपोज करो हमें इसमें चाहिए तो इस कलर में ये चार्ट चेंज होके आ जाएगा। अगर चार्ट स्टाइल चेंज करना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये अलग अलग यहाँ पे स्टाइल है, यहाँ पे क्लिक किया तो ये स्टाइल आ जाएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये स्टाइल आ जाएगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे ये स्टाइल आ जाएगा। सपोज करो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये बहुत से स्टाइल यहाँ पे दिए गए हैं। सपोज करो हमें ये चार्ट स्टाइल चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये चार्ट स्टाइल यहाँ पे बन के आ जाएगा। तो इस प्रकार हम यहाँ पे चार्ट स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आगे है स्विच रोज कॉलम। रोज और कॉलम को स्विच करना। स्विच का मतलब ये होता है, जैसे ये हमारे पास इंग्लिश सब्जेक्ट है, इनका सारा ग्रुप यहाँ पे बन के आ जाए नंबर का। इसके बाद केमिस्ट्री सब्जेक्ट है, ये यहाँ पे स्विच होके आ जाए इकट्ठा। इसके बाद फिजिक्स है, ये भी इकट्ठा होके आ जाए। तो इसको हम यहाँ पे स्विच कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे स्विच पे क्लिक करेंगे, स्विच रो कॉलम पे क्लिक करने के बाद ये देखो इंग्लिश जो सब्जेक्ट है ये स्विच होके यहाँ पे आ जाएगा। केमिस्ट्री सब्जेक्ट यहाँ पे ये सारा यहाँ पे आ जाएगा, फिजिक्स सब्जेक्ट ये यहाँ पे आ जाएगा। अब क्या है, जैसे ये इंग्लिश सब्जेक्ट है, इसमें मोहित के 55 नंबर है, तो ये देखो फर्स्ट वाला ये मोहित इंग्लिश के ये 55 है। ये जो अगला ग्राफ गया है ये भी इंग्लिश सब्जेक्ट है, ये देखो शशि सेकंड है, 98 नंबर है, तो ये 98 नंबर यहाँ पे दिए गए हैं। इसके बाद आलोक आगे 85 नंबर है, तो ये देखो इंग्लिश सब्जेक्ट ये 85 यहाँ पे दिए गए हैं। इसके बाद अगला जो है यहाँ पे चमन 75, ये देखो ये ग्राफ यहाँ पे 75 तक गया है। इसके बाद अनमोल यहाँ पे 45, तो ये देखो इंग्लिश में अनमोल ने 45 नंबर यहाँ पे लिए हुए हैं। ये इसी तरह ये केमिस्ट्री के हैं, इसी तरह ये फिजिक्स के हैं। तो इनको हम सब्जेक्ट को स्विच भी कर सकते हैं जिसमें सभी के नंबर एक साथ आ जाएं। अगर हम स्विच को यहाँ से हटाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये स्विच कमांड यहाँ से हट जाएगी। इसके बाद आगे है सिलेक्ट डेटा। सिलेक्ट डेटा में क्या होता है, यहाँ पे हम डेटा को सिलेक्ट करते हैं कि कौन सा डेटा हमें चाहिए और कौन सा नहीं चाहिए। सपोज करो हमें ये जो चार्ट है ये मोहित और शशि का चार्ट यहाँ पे बन के आए, बाकी चार्ट हमें नहीं चाहिए। तो इसको कैसे करेंगे, इसको करने के लिए हम यहाँ पे सिलेक्ट डेटा पे क्लिक करेंगे।
सेलेक्ट डेटा पे क्लिक करने के बाद अब किसका चाहिए, एक तो मोहित का चार्ट चाहिए और इसके बाद यहाँ पे शशि का चार्ट चाहिए, तो इन दोनों को हम चेक रखेंगे। इसके बाद आलोक का बंद कर दिया यहाँ पे, इसके बाद चमन, इसके बाद अनमोल, यहाँ पे बंद कर दिया इनको। और ये जो मोहित और शशि है इन दोनों का यहाँ पे चार्ट बन के आ जाएगा। ये देखो ओके पे क्लिक किया तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो बाकी यहाँ से हट जाएंगे, मोहित और शशि का चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि इंग्लिश और केमिस्ट्री के नंबर यहाँ पे इनका चार्ट बन के आए और ये दो नेम यहाँ पे हों, तो इसको कैसे करेंगे? इसको करने के लिए हम फिर यहाँ पे सेलेक्ट डेटा पे जाएंगे और यहाँ पे ये सब्जेक्ट दिए गए हैं, यहाँ पे हम दो पे चेक करेंगे, जैसे इंग्लिश की चाहिए, केमिस्ट्री की चाहिए, फिजिक्स के नहीं चाहिए, इसका Graph नहीं आना चाहिए, तो हम यहाँ पे इसको अनचेक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये दो सब्जेक्ट का यहाँ पे चार्ट बन के आएगा। ये इंग्लिश सब्जेक्ट है और ये केमिस्ट्री सब्जेक्ट है, तो इन दोनों का ये मोहित और शशि इनका ये चार्ट बन के यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे डेटा को सिलेक्ट भी कर सकते हैं कि कौन सा डेटा हमें चाहिए और कौन सा डेटा यहाँ पे नहीं चाहिए। इसके बाद अगर हमें ये जो डेटा दिया गया है इन सभी का चार्ट फिर से चाहिए तो हम क्या करेंगे, सेलेक्ट डेटा पे जाएंगे और यहाँ पे ये फिजिक्स इसको भी चेक कर देंगे और इन सभी को यहाँ पे चेक कर देंगे। ये चेक कर दिया, चेक करने के बाद इसको ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो सभी यहाँ पे आ जाएंगे, जो भी यहाँ पे डेटा दिया गया है इन सभी का चार्ट बन के यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद है चेंज चार्ट टाइप। अगर ये चार्ट टाइप है इसको हम चेंज करना चाहते हैं तो इस चार्ट टाइप को हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद अब कौन सा यहाँ पे चार्ट टाइप चाहिए, यहाँ पे कॉलम है, लाइन का चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद इसके यहाँ पे आगे स्टाइल आ जाएंगे, इसमें चाहिए या इसमें चाहिए, तो जो भी चाहिए वहाँ पे क्लिक करेंगे, ये बन के आ जाएगा। इसके बाद पाई में चाहिए तो पाई पे क्लिक किया, ये देखो पाई का यहाँ पे आ जाएगा। ये अलग अलग स्टाइल यहाँ पे दिए गए हैं, तो जो भी यहाँ पे स्टाइल चाहिए उसमें ये बन के आ जाएगा। इसमें चाहिए तो इसमें ये बन के आ जाएगा। अगर और चाहिए, बार में चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये बार में बन के आ जाएगा। तो जो भी हमें यहाँ पे चार्ट टाइप चाहिए उस पर क्लिक करेंगे। सपोज करो हमें पाई चार्ट चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये स्टाइल चाहिए और ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये चार्ट टाइप यहाँ पे चेंज होके आ जाएगा।
इसके बाद आ गया है लोकेशन ग्रुप। लोकेशन ग्रुप में दिया गया है मूव चार्ट। तो यहाँ पे हम एक शीट को इंसर्ट करते हैं। ये सेकंड शीट आ गई और ये फर्स्ट शीट है। इसके बाद हम यहाँ पे लोकेशन पे जाएंगे, मूव चार्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद मूव चार्ट डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसमें दो रेडियो बटन दिए गए हैं, न्यू शीट और ऑब्जेक्ट इन। ऑब्जेक्ट इन यहाँ पे शीट नंबर फर्स्ट यहाँ पे सिलेक्ट है। अगर हम ये जो चार्ट बनाया हुआ है इस चार्ट को दूसरी शीट यहाँ पे ले जाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऑब्जेक्ट इन यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको शीट नंबर सेकंड यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, शीट सेकंड यहाँ पे आ गया। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो जो पहली शीट में चार्ट था ये मूव होके सेकंड शीट में आ जाएगा। तो पहली शीट पे क्लिक करते हैं यहाँ पे, ये देखो यहाँ से ये चार्ट हट गया है और सेकंड शीट पे यहाँ पे क्लिक करके ये यहाँ पे सेकंड शीट में आ गया है। इसके बाद ये जो शीट सेकंड में ये चार्ट आ गया है, अगर हम ये शीट फर्स्ट में लाना चाहते हैं तो ये कैसे करेंगे। इसको करने के लिए हम फिर यहाँ पे मूव चार्ट पे जाएंगे और यहाँ पे ऑब्जेक्ट इन यहाँ पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे शीट वन यहाँ पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो ये जो सेकंड शीट में चार्ट था ये मूव होके फर्स्ट शीट में आ गया। अब सेकंड शीट पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ से चार्ट हट गया है और ये फर्स्ट शीट में यहाँ पे आ गया है। फिर हम यहाँ पे मूव चार्ट पे जाएंगे और न्यू शीट, अगर हम ये नई शीट बनाना चाहते हैं कि ये चार्ट टू नई शीट बन के आ जाए तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे नेम लिखा ए एस डी, ये नेम दिया। इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ए एस डी नाम का ये चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि एक्सेल में चार्ट को कैसे बनाया जाता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।